Botany class की सीरीज में इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे Family Poaceae के बारे में। Family Poaceae एक मोनोकॉट फैमिली है और इसे Gramineae family के नाम से भी जानते हैं। Family Poaceae के Vegetative Characters, Floral Characters क्या क्या हैं, इनका Floral Formula किस प्रकार से लिखा जाता है, Floral diagram किस प्रकार से बनाते हैं, इनके फ्रूट्स और seed क्या कहलाते हैं और इनके Economic Importance क्या क्या है, तो इन सब के बारे में हम इस वीडियो क्लास में डिस्कस करेंगे। Family Poaceae बहुत ही इंपॉर्टेंट फैमिली है। वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा। इसका जो Floral Formula और Floral diagram है वो बाकी फैमिलियों से बिल्कुल ही अलग है। तो सबसे पहले देखते हैं इसके Vegetative Characters. Vegetative Characters में ये मोस्टली एनुअल, बायनियल अथवा perennial herbs, some bamboos are woody. मतलब कि अधिकतर पौधे जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक वर्षीय होते हैं, कुछ द्विवर्षीय होते हैं, कुछ बहुवर्षीय होते हैं, शाक होते हैं और कुछ जो बम्बू होते हैं, बांस होते हैं, वो क्या होते हैं, काष्ठीय होते हैं। जैसे कि हम इस डायग्राम में देख रहे हैं, ये बम्बू है, ये बांस के पेड़ हैं, ये क्या है, इनमें इनका जो तना है वो काष्ठीय है, वुडी प्रकार का है ये। इसके बाद रूट, रूट किस प्रकार की पाई जाती है, तो इनमें एडवेंटिशियस रूट्स पाई जाती हैं, अपस्थानिक जड़ें पाई जाती हैं। लेकिन मक्का और गन्ने में, ठीक है, मेज और शुगर केन में स्टिल्ट रूट पाई जाती हैं, यानी कि अवस्तंभ जड़ें पाई जाती हैं। जैसे कि हम इस डायग्राम में देख रहे हैं, ये इस प्रकार की जड़ें क्या कहलाती हैं, ये कहलाती हैं स्टिल्ट रूट, अवस्तंभ जड़ें। जो इनका तना है उनको ये क्या कर रही हैं, ये सहारा दे रही हैं, क्योंकि इनका तना बिल्कुल सीधा लंबा सीधे खड़ा रहता है, तो उनको सहारा देने के लिए ये जड़ें होती हैं और इन जड़ों को कहते हैं स्टिल्ट रूट, अवस्तंभ जड़ें। इसके बाद जो इनका स्टेम है वो क्या है, herbaceous, hollow except maize and sugar cane, cylindrical with distinct nodes and internodes और इरेक्ट। मतलब जो इनका तना है वो क्या है, शाकीय है, खोखला होता है, लेकिन मक्का और गन्ना, मेज और शुगर केन के स्टेम को छोड़ करके, ठीक है, मेज और शुगर केन का जो स्टेम है वो खोखला नहीं होता है, बाकी जो स्टेम होंगे वो खोखले होंगे। और क्या होते हैं, बेलनाकार होते हैं, नोड और इंटरनोड्स पाई जाती हैं। तना क्या रहता है, इरेक्ट, सीधा खड़ा रहता है, ठीक है। हम इस डायग्राम में ये देख रहे हैं ना, तना इनका क्या है, स्टेम, ये सीधा बिल्कुल इरेक्ट रहता है, खड़ा रहता है। अब नोड और इंटरनोड को देख लेते हैं इस डायग्राम से। जो ये जॉइंटेड पार्ट्स है, जैसे मान लीजिए शुगर केन का जो स्टेम है तो वहाँ पर ये ये जॉइंटेड पार्ट्स रहता है, तो इसको क्या कहते हैं, नोड कहते हैं। और जस्ट इसके आगे का जो ये पार्ट है इसको क्या कहते हैं, इंटरनोड। तो नोड और इंटरनोड इनके स्टेम में पाए जाते हैं।
इसके बाद लीव्स, पत्तियां कैसी होती हैं? पत्तियां simple, alternate, have long linear blade parallel venation और लिग्यूल प्रेजेंट रहता है। ठीक है, पत्तियां क्या रहती हैं? सरल रहती हैं, एकांतर क्रम में, यानी एक के बाद एक क्रम में लगी रहती हैं, लंबी होती हैं। ठीक है, ये पत्तियां क्या है? लंबी हैं, ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर, इनका ये पार्ट्स इतना नुकीला होता है, इतना ब्लेड लाइक, जैसे बिल्कुल ब्लेड की तरह होता है ये। इनको छूने पर जैसे ब्लेड को छूते हैं उसी प्रकार का यहाँ पर ये इनकी पत्तियों पे स्ट्रक्चर रहता है। और वेनेशन किस प्रकार का होता है? तो ये समांतर शिरा विन्यास पाया जाता है, पैरेलल वेनेशन होता है। और क्या रहता है? लिग्यूल उपस्थित रहता है। ठीक है, लिग्यूल प्रेजेंट रहता है, जैसा हम यहाँ पे देख रहे हैं डायग्राम पर, ये क्या है? लिग्यूल है। प्रत्येक पत्ती एक लेमिना तथा सीदिंग बेस में विभेदित रहती है। सीदिंग बेस और लेमिना के जोड़ पर एक छोटा झिल्लीमय या रोमिल लिग्यूल होता है। ठीक है, और लिग्यूल का फंक्शन क्या है? लिग्यूल सीदिंग बेस में जल के प्रवेश को रोकने का काम करता है। इसके बाद देखते हैं फ्लोरल कैरेक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। इसको अगर आपने समझ लिया तो Floral Formula और Floral diagram को समझने में आपको आसानी रहेगी। ठीक है, तो ये क्या है, इनका Floral Characters में जो Inflorescence है वो किस प्रकार का रहता है? वो स्पाइक अथवा Spikeletes और या फिर पैनिकल प्रकार का होता है। Inflorescence की यूनिट फ्लावर ना होकर के क्या होती है? स्पाइकलेट होती है। और मक्का में किस प्रकार का होता है? पैनिकल, यानी कि यौगिक असीमाच प्रकार का Inflorescence होता है। यहाँ पर ये डायग्राम हम देख रहे हैं, ये क्या है? ये मक्का में क्या है? पैनिकल प्रकार का ये Inflorescence है। और यहाँ पर ये क्या ब्रांचेज हैं, एक्रोपेटल सक्सेशन में लगी होती हैं ये ब्रांचेज। इसके बाद देखते हैं स्पाइकलेट। स्पाइकलेट में एक अत्यंत सूक्ष्म एक्सिस अक्ष होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम रैचिला कहते हैं। ठीक है, अब ये रैचिला में क्या होता है कि ब्रैक्ट की दो सम्मुख कतारें होती हैं, प्रायः नीचे के दो ब्रैक्ट स्ट्राइल होते हैं। ये जो ब्रैक्ट हैं ये क्या होते हैं? ये स्ट्राइल होते हैं और इन्हें स्ट्राइल या इम्प्टी ग्लूम्स कहते हैं। ठीक है, इनको क्या कहते हैं? ग्लूम्स कहते हैं। और ये ग्लूम्स क्या है? ये मॉडिफिकेशन है ब्रैक्ट के। और अभी जो ये ब्रैक्ट स्ट्राइल कहा हमने, तो ये ब्रैक्ट स्ट्राइल का मतलब क्या है कि इनमें फ्लावर प्रेजेंट नहीं रहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? बंध्य सहपत्र। कुछ स्पीसीज में एक या दोनों इम्प्टी ग्लूम्स रिड्यूस्ड या लुप्त हो जाते हैं। इसके बाद क्या होता है कि इम्प्टी ग्लूम्स के ऊपर एक से पचास तक फर्टाइल, ठीक है, इसके ऊपर ये फर्टाइल अथवा फ्लोरल ग्लूम्स होते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं? लेमा कहते हैं।
रैचिला व लेमा के बीच में एक झिल्लीमय संरचना होती है जिसे पेलिया अथवा सल्किका कहते हैं। ठीक है, अब ये जो फर्टाइल ब्रैक्ट हैं इनमें से सुपीरियर ब्रैक्ट को क्या कहते हैं? पेलिया, और इंफीरियर ब्रैक्ट को लेमा। इनको कई नामों से जानते हैं, यानी कि इनको फर्टाइल अथवा फ्लोरल ग्लूम कहते हैं, या फिर इनको क्या कहते हैं, इनको सुपीरियर ब्रैक्ट, इंफीरियर ब्रैक्ट भी कहते हैं। ठीक है, तो ये सुपीरियर ब्रैक्ट हो गया और ये इंफीरियर इंफीरियर ब्रैक्ट हो गया, इसको लेमा भी कहते हैं। तो ये स्ट्राइल ब्रैक्ट के बाद दूसरे क्रम में लगे होते हैं और ये क्या होते हैं, ये ब्रैक्टियोल के मॉडिफिकेशन है। ठीक है, अभी हमने यहाँ पर क्या देखा था, ये जो इम्प्टी ग्लूम्स थे ये क्या थे, ये ब्रैक्ट के मॉडिफिकेशन थे। और ये जो लेमा और पैलिया हैं ये क्या है, ब्रैक्टियोल के मॉडिफिकेशन है। ठीक है, पैलिया को ब्रैक्टियोल का रूपांतरण कहते हैं। और इसके बाद लेमा व पैलिया के कक्ष में एक फ्लावर लगा होता है, ये फ्लावर लगे होते हैं। इसके बाद जो फ्लावर है वो क्या होते हैं, फ्लावर ब्रैक्टिएट होते हैं, अभी हमने जो इसे पढ़ा, और ब्रैक्टियोलेट प्रेजेंट रहते हैं, सेसाइल होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं, यूनिसेक्सुअल भी होते हैं, जाइगोमॉर्फिक, हाइपोगाइनस कंडीशन होती है। तो फ्लावर में ब्रैक्टिएट और ब्रैक्टियोलेट प्रेजेंट रहते हैं। इसके बाद सेसाइल क्या है, सेसाइल का मतलब है अवरंत, यानी उनमें डंठल नहीं पाए जाते हैं। जैसे कि इस डायग्राम से समझते हैं, देखिए यहाँ पर क्या है, इस वाले डायग्राम में यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पे डंठल लगा हुआ है तो ये स्टॉक फ्लावर हो गया, और यहाँ पर ये डंठल नहीं लगा हुआ है तो ये क्या हुआ, सेसाइल फ्लावर, हिंदी में बोलेंगे अवरंत। और इसके बाद ये हर्माफ्रोडाइट क्या है, हर्माफ्रोडाइट का मतलब है कि इसमें मेल पार्ट्स और फीमेल पार्ट्स यानी कि Androecium और Gynoecium दोनों प्रेजेंट होंगे, तो ये क्या कहलाएगा, हर्माफ्रोडाइट कहलाएगा। और अगर यूनिसेक्सुअल होगा तो वो क्या कहलाएगा, एक लिंगी होगा। तो जिया मेज और कुछ स्पीसीज में ये यूनिसेक्सुअल भी होते हैं, एकलिंगी होते हैं। इसके बाद जाइगोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक क्या है, एक व्यास सम्मित, यानी कि ऐसा फ्लावर जिसके बीच के भाग से कट करने पर, ठीक है, इसके बीच के सेंट्रल पार्ट से ही कट करने पर फ्लावर दो भागों में डिवाइड होगा, इक्वल हाफ में डिवाइड होगा ये। तो इस ऐसे फ्लावर को क्या कहते हैं, जाइगोमॉर्फिक फ्लावर, एक व्यास सम्मित। इसके बाद है हाइपोगाइनस कंडीशन, सुपीरियर ओवरी जब होती है तो ये कहलाती है हाइपोगाइनस कंडीशन, यानी कि जो ओवरी होगी, ओवरी के नीचे पेरियंथ और स्टेमन अटैच्ड होंगे, ओवरी क्या होगी, ऊपर होगी, तो ऐसी कंडीशन पे क्या कहते हैं, सुपीरियर ओवरी, और ये कहलाती है हाइपोगाइनस कंडीशन।
इसके बाद पेरियंथ। पेरियंथ कैसे होते हैं? ये रिड्यूस्ड पेरियंथ होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? रिड्यूस्ड पेरियंथ होते हैं, जिन्हें Lodicules कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि Lodicules कहाँ पर होते हैं, यानी किस फैमिली की विशेषता है, ये कहाँ पाए जाते हैं। तो ये family Poaceae में पाए जाते हैं और ये रिड्यूस्ड पेरियंथ होते हैं। तो पेरियंथ क्या कितने हो सकते हैं? दो या तीन हो सकते हैं। जैसे कि इस डायग्राम में देखते हैं, ये क्या है? ये लॉडिक्यूल है, रिड्यूस्ड पेरियंथ। इसके बाद है Androecium. Androecium की संख्या कितनी होती है? तीन स्टेमन होते हैं या फिर इनकी संख्या छः भी हो सकती है। तो मोस्टली तीन स्टेमन होते हैं, पुंकेसरों की संख्या तीन होती है, या फिर राइस और बैम्बूसा में स्टेमन की संख्या छः भी होती है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कितने स्टेमन हैं? यहाँ पर तीन स्टेमन है और यहाँ पर ये सिक्स स्टेमन है। तो और ये स्टेमन क्या है, आपस में क्या है, अलग अलग हैं, ठीक है, फ्यूज्ड नहीं है, ये पृथक पृथक हैं। तो ये क्या कहलाएंगे स्टेमन? पॉलीएंड्रस कहलाएंगे, यानी कि ये स्वतंत्र होते हैं। इसके बाद है Gynoecium. Gynoecium Gynoecium में क्या है? मोनोकॉर्पेलरी, ठीक है, monocarpellary, superior ovary, unilocular, single ovule और बेसल प्लेसेंटेशन। मोनोकॉर्पेलरी का मतलब क्या है? एक अंडपी, एक अंडप पाया जाएगा। सुपीरियर ओवरी यानी कि हाइपोगाइनस कंडीशन, पेरियंथ और स्टेमन क्या होंगे, इसके नीचे से अटैच होंगे, ओवरी ऊपर रहेगी, तो ये सुपीरियर ओवरी कहलाएगी और ये कंडीशन क्या कहलाएगी, हाइपोगाइनस कंडीशन कहलाएगी। और इसके बाद यूनिलॉकुलर, यूनिलॉकुलर का मतलब है एक ही चैम्बर पाया जाता है, एक कोष्ठीय, सिंगल ओव्यूल, एक ही ओव्यूल पाया जा रहा है, एक ही बीजांड पाया जा रहा है। और बेसल प्लेसेंटेशन, जो ओव्यूल की पोजीशन है वो बेसल बेसल प्लेसेंटेशन है, यानी कि आधारी बीजांडासन होता है। इसके बाद फ्रूट्स, फ्रूट्स किस प्रकार का होता है? तो जो फ्रूट्स है वो कैरियोप्सिस प्रकार का होता है, ठीक है। इसकी ये विशेषता है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में कि कैरियोप्सिस प्रकार का फ्रूट्स किस फैमिली में पाया जाता है, तो ये पाया जाता है Family Poaceae में। या फिर इस प्रकार से पूछा जाएगा कि Family Poaceae का फ्रूट्स किस टाइप का होता है, क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है कैरियोप्सिस। लेकिन कभी-कभी बेरी अथवा नट प्रकार का भी होता है, यानी सरस सरस फल और दृढ़ फल भी होते हैं, पाए जाते हैं। अब ये कैरियोप्सिस कैसे इसको बोलते हैं, क्या है कैरियोप्सिस? यानी कि जो बीज भित्ति है और फल भित्ति है, ठीक है, सीड वॉल और फ्रूट वॉल, इनमें कोई अंतर स्पष्ट नहीं होता है, ठीक है। तो जब इनमें कोई अंतर स्पष्ट नहीं होता है, यानी ये क्या है, आपस में फ्यूज्ड होते हैं, तो ये कहलाते हैं कैरियोप्सिस प्रकार के फ्रूट।
Seed कैसे होते हैं? तो जो सीड हैं वो एंडोस्पर्मिक होते हैं। एंडोस्पर्मिक का मतलब ये भ्रूणपोषी होते हैं। इसके बाद देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका Floral Formula. देखिए सिंबल की एक वीडियो बनी हुई है जिसमें से सारे फ्लावर पार्ट्स के जितने भी ये सिंबल लिखे जाते हैं Floral Formula में, तो उन सबको समझने के लिए उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से उस उस वीडियो को देख सकते हैं। और सबसे पहले देखते हैं कि Floral Formula में बाहर के पार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है? सबसे पहले होता है ब्रैक्ट प्रेजेंट रहता है। तो जब ब्रैक्ट प्रेजेंट रहता है तो उसको बी आर से डिनोट करते हैं। और यहाँ पे अभी हमने पढ़ा था कि जो इम्प्टी ग्लूम्स होता है वो क्या है? वो ब्रैक्ट का मॉडिफिकेशन है, इसलिए यहाँ पर क्या है, बी आर प्रेजेंट है, ब्रैक्ट प्रेजेंट है, तो बी आर से इसको डिनोट करते हैं। इसके बाद है ब्रैक्टियोल्स, ब्रैक्टियोल प्रेजेंट है तो इसको बी आर एल से डिनोट करते हैं। और ब्रैक्टियोल यहाँ पर क्या है, पेलिया जो था वो क्या था, ब्रैक्टियोल्स का मॉडिफिकेशन है, तो इसलिए इसको बी आर एल से डिनोट करते हैं और ये ब्रैक्टियोल्स प्रेजेंट यहाँ पर दिखाते हैं। इसके बाद ये परसेंटेज का सिंबल, तो इसका मतलब क्या है, ये फ्लावर क्या होते हैं, जाइगोमॉर्फिक होते हैं, ठीक है। जाइगोमॉर्फिक का मतलब है कि सिमेट्री इनमें एक व्यास सीमित सम्मित पाई जाती है, तो सिमेट्री के आधार पर ये कहलाते हैं जाइगोमॉर्फिक, यानी इनको सिर्फ दो भागों में सिर्फ बीच के भाग से ही कट किया जा सकता है, दो इक्वल पार्ट्स में, किसी भी एंगल से इसको नहीं कर सकते हैं, वो एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर कहलाता है। इसके बाद है बाइसेक्सुअल। तो बाइसेक्सुअल में क्या है, मेल और फीमेल दोनों प्रेजेंट रहते हैं, Androecium और Gynoecium, तो इस सिंबल को यहाँ पे डिनोट कर देते हैं। इसके बाद पेरियंथ की संख्या कितनी है, दो है, तो पी टू लिख देते हैं और इसके बाद ब्रैकेट में लिखते हैं Lodicules, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे रिड्यूस्ड पेरियंथ होते हैं ना, तो ब्रैकेट के अंदर Lodicules लिख देते हैं। इसके बाद Androecium की संख्या कितनी है, तीन, तीन स्टेमन है, तो ए थ्री लिख दिया। और ये क्या होते हैं, पॉलीएंड्रस होते हैं, पृथक पृथक होते हैं। Gynoecium की संख्या कितनी है, एक है, मोनोकॉर्पेलरी। सुपीरियर ओवरी कैसे पहचाने सुपीरियर ओवरी, जी के नीचे ये लाइन खींची हुई है ना, तो ये क्या है, ये सुपीरियर ओवरी है, मोनोकॉर्पेलरी है। अब इसके बाद देखते हैं Floral diagram. Floral diagram में जो ब्रैक्ट और ब्रैक्टियोल है, ठीक है, इनको हम यहाँ पे इस प्रकार से ड्रा करते हैं। सबसे पहले ये लेमा, ये लेमा है, तो इसी को क्या कहते हैं, इंफीरियर पेलिया, और इसको कहते हैं सुपीरियर पेलिया। तो इसको इस प्रकार से Floral diagram बनाते हैं। तो ये पेलिया क्या है, मॉडिफिकेशन है ब्रेक्टियोल का, ये फर्टाइल ब्रेक्ट कहलाते हैं। तो ये सुपीरियर पेलिया हो गई और ये इंफीरियर पेलिया, लेमा जिसको कहते हैं। इसके बाद Lodicules, ये Lodicules यहाँ पर दिखा देते हैं। तो ये क्या है, ये टेपल का मॉडिफिकेशन है। तो दो दो यहाँ पर क्या है, पेरियंथ है Lodicules के रूप में, तो ये दो लोडिक्यूल हो गए। इसके बाद यहाँ पर Androecium की संख्या कितनी है, तीन है, तो ये Androecium हो गए। स्टेमन की संख्या यहाँ पर ये तीन स्टेमन हो गए। इसके बाद मोनोकॉर्पेलरी है, यहाँ पर ओवरी क्या है, मोनोकॉर्पल सुपीरियर ओवरी है, तो यहाँ पर ये इस प्रकार से इसको ड्रॉ कर देते हैं। और सिंगल ओव्यूल पाया जाता है, ठीक है, सिर्फ एक बीजांड पाया जाता है, सिंगल ओव्यूल, बेसल प्लेसेंटेशन। अब देखिए, अब यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखना है कि यहाँ पर ये इस प्रकार का जो ये सिंबल लगा हुआ है, ये ड्रॉ करते हैं, ये क्या होते हैं, तो ये दो बाइफिड फेदरी स्टिग्मा प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो दो बाइफिड फेदरी स्टिग्मा प्रेजेंट होने को यहाँ पर इसको यहाँ पर शो कर देते हैं Floral diagram में। तो इस प्रकार से Floral Formula और Floral diagram को बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। इसके बाद है Economic Importance, इसके आर्थिक महत्व क्या क्या है। तो इस फैमिली के पौधों से क्या होता है, अनाज, चीनी और रेशा, कागज, पेय पदार्थ तथा चारा प्राप्त होता है। अब इसमें से अनाज को देखें तो सबसे पहले क्या है, ये ट्रिटिकम एस्टिवम, यानी कि जो गेहूं होता है वो हम सभी लोग खाते हैं, आटे के रूप में खाते हैं, और इसका बहुत ही जगह कई प्रकार से जो है यूज होता है इसका, ट्रिटिकम एस्टिवम का, और ये विश्व के लगभग सभी भागों में पाया जाता है। तो ये Family Poaceae के अंतर्गत है। इसके बाद है ओराइजा सैटाइवा, चावल के रूप में, ये भी विश्वव्यापी है, सभी भागों में पाया जाता है, ये सभी लोग खाते हैं इसको। और इसके बाद है जिया मेज, मक्का, ये भी विश्व के लगभग सभी भागों में पाया जाता है। तो ये सब क्या है, ये Family Poaceae के अंतर्गत आते हैं ये सब। इसके बाद है हार्डियम वल्गेर। हार्डियम वल्गेर क्या है, तो ये जौ है, जौ का आटा भी हम खाते हैं, जौ का पानी भी पीते हैं। और इसके बाद है ये सिकल सीरियल, इसको राई कहते हैं, ये भी Family Poaceae के अंतर्गत है। इसके बाद है एविना सैटाइवा। एविना सैटाइवा क्या है, जई, यह पशुओं का भोजन होता है, मेनली यह पशुओं का भोजन होता है, इसको कहते हैं एविना सैटाइवा, जई।
इसके अतिरिक्त कुछ मिलेट्स भी होते हैं, ठीक है, इसको मोटा अनाज कहते हैं, जैसे कि सारगम वल्गेर। तो ये क्या है, सारगम वल्गेर को ज्वार कहते हैं, ठीक है, ये ज्वार है, ये क्या है, मोटा अनाज कहलाता है। इसके बाद है पेनिसीटम टाइफाइडीज, ये बाजरा कहलाता है, बाजरे की रोटी खाई जाती है, तो ये भी family poaceae के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद है चारा, फॉडर। तो इसमें से कुछ जैसे कि इसकी स्पीसीज हैं चारे की, Cynodon dactylon, Lolium multiflorum, Poa annua, तो ये सब क्या है, ये चारे की जातियां हैं, तो ये ये भी सब family poaceae के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद है शुगर, जो चीनी प्राप्त करते हैं हम, वो सैक्रम ऑफिसिनेरम, गन्ने से चीनी प्राप्त करते हैं, ठीक है, तो ये भी लगभग विश्व के सभी भागों में पाई जाती है शुगर चीनी, और ये गन्ने से चीनी बनाई जाती है, तो ये भी family poaceae के अंतर्गत आता है। इसके बाद है बैम्बूसा। बैम्बूसा से बांस प्राप्त होता है, ठीक है, इसको जो है बांस के रूप में बैम्बूसा से प्राप्त किया जाता है। जैसे कि ये डायग्राम में हम देख रहे हैं, ये सब क्या है, ये बांस है। फिर है ये सिम्बोपोगान सिट्रेटस। सिम्बोपोगान सिट्रेटस की पत्तियों से लेमन घास का तेल प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से हमने इस वीडियो में family poaceae के अंतर्गत फ्लोरल Vegetative Characters के बारे में पढ़ा, इनके Floral Formula, Floral diagram को देखा, इनके Economic Importance को देखा। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर, अगर अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।